नमस्कार, Bharat Live में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं और ख़ास करके उन लोगों के लिए एक खबर है जो Bihar की राजनीति को जानना चाहते हैं और Bihar की राजनीति में क्या कुछ हो रहा है उसकी टोह में भी रखते हैं। आपको पता है कि Bharat Live ऐसी ही खबरों को आप तक पहुंचाता रहा है और एक खबर जो सामने आ रही है वो खबर भारतीय जनता पार्टी और जदयू के एक बार फिर से आमने सामने आने और कहा जा रहा है कि इसमें सबसे बड़ी बात जो ये है कि जदयू एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के करीब आना चाह रही थी और इसके लिए वो विभिन्न तरह के आ, काम कर रही है, जिससे भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर से नीतीश कुमार और उनकी टीम भारतीय जनता पार्टी के साथ आना चाहते हैं। हालांकि इस बात को लेकर के लगातार चर्चा Bihar की राजनीति में हो रही है और आपने खास करके एक सप्ताह पहले सुना होगा कि प्रशांत किशोर ने भी इस पर सवाल खड़े किए थे और कहा था कि नीतीश कुमार का मन अब नहीं लग रहा है महागठबंधन में, जिस मकसद से आए थे वो मकसद पूरा होता नहीं दिख रहा है। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की तरफ शिफ्ट होना चाहते हैं। इतना ही नहीं, बात यह भी हो रही थी कि दो सीटों के उपचुनाव के बाद अगर तेजस्वी यादव दोनों सीटों को जीत जाते हैं तो ऐसी स्थिति में भी नीतीश कुमार का काम महागठबंधन से समाप्त हो जाएगा। और यही कारण है कि लगातार महागठबंधन से हो रहे जो परिवर्तन है और जिस तरह से नीतीश कुमार आए थे और अब महागठबंधन का स्वरूप इन दो सीटों के उपचुनाव के बाद से बदल सकता है, इसे देखते हुए नीतीश कुमार एक बार फिर से हाथ बढ़ाने लगे हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ। इसी कड़ी में कहा यह जा रहा है कि राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह, जो जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने पहल भी शुरू कर दी। हालांकि इसको लेकर के कई तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं और कई तरह की बातें भी कही जा रही है। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के इस बात में कंट्राडिक्शन भी है कि एक तरफ जहां ललन सिंह चुनाव प्रचार में राष्ट्रीय जनता दल और महागठबंधन के उम्मीदवार के लिए वोट मांग रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ भी आने का सोच रहे हैं। हालांकि ये बात क्यों कही जा रही है और इस बात की शुरुआत कहां से हुई, तो आपको बता दें कि ललन सिंह ने एक वीडियो शेयर किया था। वो वीडियो था रामकृपाल यादव का। रामकृपाल यादव छठ के घाट को बाहर रहे थे और उसे साफ सुथरा कर रहे थे। उन्होंने बधाई देते हुए Bihar की जनता को लिखा कि Bihar वासियों ने अखंड भारत सहित विश्व भर के लोगों को आपसी भाईचारा और सामाजिक सौहार्द का संदेश देता रहा है। आज छठ पूजा के मौके पर भी दे रहा है और भविष्य में भी सामाजिक प्रेम बरकरार रखने की हिम्मत है। यहाँ सामाजिक विद्वेष फैलाने वालों की खैर नहीं। और इसमें उन्होंने जो वीडियो शेयर किया, जो फोटो शेयर किया है, वो रामकृपाल यादव का है। और यहीं से ये सारा विवाद शुरू हो गया है कि कहीं ऐसा तो नहीं हालांकि ये बात अब संजय जायसवाल खुल करके कह रहे हैं कि अब उनकी एंट्री नहीं है, यानी जदयू की एंट्री अब नहीं है। इसके पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं, चिराग पासवान भी एक फैक्टर हैं। और इन सारी बातों को लेकर के संजय जायसवाल ने इस पर तुरंत उसको शेयर करते हुए लिखा है कि माननीय जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह जी का बहुत बहुत आभार कि उन्होंने भाजपा के माननीय सांसद रामकृपाल यादव जी का वीडियो लगाकर छठ के भाईचारे का संदेश दिया है, पर कितना भी प्रयास कर लीजिए, अब हम किसी भी कीमत पर जदयू के साथ कोई समझौता नहीं करेंगे। ये विवाद यहीं से शुरू हुआ है और इस विवाद ने एक नए विवाद को जन्म दे दिया है। अगली खबर में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से ये जो खुलासा हुआ है उसमें अब Bihar की राजनीति में उखाड़ कबाड़ शुरू हो गया है। और इसके बाद जनता दल यूनाइटेड की तरफ से भी इस बात को लेकर के और संजय जायसवाल के नो एंट्री वाले बोर्ड को लेकर के बहुत कुछ कहा गया है। अगली खबर में हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से Bihar की राजनीति एक बार फिर से उबाल ले ली है। छठ समाप्त होते ही ये उखाड़ कबाड़ शुरू हो चुका है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one.